आज के इस वीडियो में हम क्वेश्चन करने जा रहे हैं। क्वेश्चन है find the sum of first twenty terms of an A P whose nth term is given as a n is equal to में फाइव माइनस टू एन। यहाँ पर आपको nth term दे रखी है, यानी कि यहाँ पर आपको ए एन की वैल्यू दे रखी है फाइव माइनस टू एन, और यहाँ पर आपको फाइंड करनी है sum of first twenty terms, यानी कि एस ट्वेंटी फाइंड यहाँ पर आपको करना है। यहाँ पर से सबसे पहले हम ए वन निकाल लेते हैं। ए वन हो जाएगा आपका five minus two multiply one, यानी कि फाइव माइनस टू, ये हो गया आपका थ्री। अब ए टू निकाल लेते हैं। ए टू हो जाएगा आपका five minus two into two, यानी कि फाइव माइनस फोर, यानी कि वन। अब यहाँ पर से आपको कॉमन डिफरेंस आ जाएगा, यानी कि डी, ये हो जाएगा A two minus A one, यानी कि वन माइनस थ्री, यानी कि माइनस टू। आपको कॉमन डिफरेंस पता लग गया, और यहाँ पर आपको फर्स्ट टर्म पता लग गई, और यहाँ पर आपको एस ट्वेंटी निकालना था, यानी कि एस ट्वेंटी हो जाएगा आपका ट्वेंटी बाय टू ब्रैकेट में टू ए, यानी कि टू मल्टीप्लाई थ्री प्लस में एन माइनस वन, यानी कि twenty minus one multiply D, D की वैल्यू है आपकी माइनस टू। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये आ जाएगा आपका टेन ब्रैकेट में थ्री टू जा सिक्स प्लस में nineteen multiply minus two ten multiply ये आ जाएगा आपका सिक्स माइनस का थर्टी एट, यानी कि ये आ गया आपका माइनस का थर्टी टू मल्टीप्लाई टेन, यानी कि आपका फाइनली आंसर क्या आ गया, माइनस का थ्री ट्वेंटी। ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। उम्मीद करता हूँ आपसे ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। समझ में आया होगा तो इस वीडियो के लिए लाइक का बटन जो है दबा देना, और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो फिर चैनल जो है सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।